शो प्रभात मेरे प्यारे बच्चों, मैं नेहा तिवारी आज की हिंदी की ओनलाइन क्लासेज में आप सब का स्वागत करती हूँ बच्चों, आज हिंदी विशे में हम पार्ट एक का अध्यन करेंगे जिसका नाम है वहचडियाजो और इसके कवी हैं केदारनाथ अगरवाल जी आएए बच्चों, पार्ट में आगे बढ़ने से पहले हम कवी जो हमारे हैं केदारनाथ अगरवाल जी उनके बारे में प्रगतिवादी कवी थे अनूठा शब्द चयान और भावा विव्यक्ति में चित्रात्मक्ता इनकी विशेस्ता है बच्चों यहाँ छायावादी यूग और प्रगतिवादी कवी आपने इस तरीके के शब्दों को सुना ये शब्द आपकी आगे की बढ़ी कक्षाओं म अकादमी तथा सोवियत लैंड नहरु पुरसकार से सम्माने दुए आए बच्चों पार्ट में आब हम आगे बढ़ते हैं इस पार्ट में हमारी कवीता में क्या कहा है कवी ने वह चिडिया जो चोच मार कर दूद भरे जुन्डी के दाने रुचिसे रस से खा लेती है वह चोटी संतोसी चिडिया नीले पंखों वाली मैं हूं मुझे अन से बहुत प्यार है आए बच्चों शब्दार्ट देख लेते हैं जुन्डी के दाने अर्थात जुआर के दाने रुचि शौक रस से अर्थात आनंद से संतोसी यानि संतुष्ट और अन अर्थात अनाज य को खाती है कैसे खाती है बहुत ही शौक से रुचि से यानि शौक से और बहुत ही आनंद से खाती है और जो जुन्डी के दाने वो कैसे इतने रसीले है ऐसा लगता है जैसे दूद से भरे हुए है वह जो छोटी सी चडिया है वह बहुत ही संतोसी है और उसे क्या है अनाज से अन से बहुत प्रेम है ठीक है बच्चों चलिए कविता में हम आगे बढ़ते हैं वह चिडिया जो कंट खोल कर बूढे वन बाबा की खातिर रस उडेल कर गा लेती है वह छोटी मों बोली चिडिया नीले पंखों वाली मैं हूं मुझे विजन से बहुत प्यार है आए बच्चों शब्दार्त देख लेते हैं कंट अर्थात गला बूढे अर्थात पुराने विजन अर्थात एकांथ वह जो चिडिया है नीले पंखों वाली है वह कंट खोल कर अर्थात एकदम खुले गले से किसके लिए गाना गाती है बूढे बनवाबा अर्थात जो वाली उसे विजन अर्थात के कांथ से बहुत प्रेम है चलिए बच्चों आगे की पंतियों में बढ़ते हैं हम वे चिडिया जो चोच मार कर चड़ी नदी का दिल टोल कर जल का मोती ले जाती है वे चोटी गर्बीली चिडिया नीले पंकों वाली मैं हूँ मुझे नदी से बहुत प्यार है आएए बच्चों शब्दार्थ देख लेते हैं चड़ी नदी अर्थात पानी से भरी हुई नदी और गर्बीली अर्थात गर्व से भरी हुई तो यहाँ पर कवी कहते हैं कि वे जो चिडिया है वो क्या करती है चोच मार कर जिस नदी में जहाँ पर पानी बहुत भरा होत वहां पर चोच मार कर किस प्रकार जल पीती है मानो मोती एक अत्रित कर रही है ना जल की जो बूंदे हैं वो मोती के समान लगती है और वह जो छोटी गर्व से भरी हुई चिडिया है नीले पंखों वाली उसे नदी से बहुत प्रेम है उमीदे बच्चों आपको इस पार्ट का अर्थ बहुत अच्छे से समझाया होगा आपको ये पार्ट कैसा लगा उमीद करती हूँ आप सब इस पार्ट का अध्यान बहुत अच्छे से करेंगे धन्यवाद